नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही हाउस पेंटिंग कोर्स 17 मिनट में बिल्कुल फ्री में करवाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वो भी अपने हाथों से अलग अलग कलर बना के अलग अलग तरीके से यूज करके दिखाने वाला हूँ। आप लोग इस वीडियो को लास्ट लास्ट तक देखिए और बिल्कुल फ्री में अच्छा जानकारी लीजिए।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फ़ोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों सबसे पहले तो ये घर आप देख लीजिए, ये घर में अंदर बाहर हर जगह हम पेंट करने वाले हैं। तो सबसे पहले घर को अच्छी तरह से देख लीजिए, ये पंद्रह साल पुराना है, अभी तक कोई इस पे कलर नहीं किया गया है, बिल्कुल वैसा की वैसा ही है, कहीं कहीं काला पड़ गया है। तो उसमें हम तार बरस से ऊपर ऊपर सफाई करके और अस्सी नंबर सैंडिंग पेपर लगा के बिल्कुल हम सफाई कर लिए। और ये रहा अंदर का रूम, सब देख सकते हैं कितना काला काला बैठ गया है, बहुत ही ख़राब लग रहा है देखने में। पंद्रह साल कम नहीं हुआ दोस्तों, पंद्रह साल बहुत दिन हो गया है। तो इसमें अगर प्लास्टर झड़ रहा है प्लास्टर, तो वाइट सीमेंट करवा के उसके बाद आप पेंट प्राइमर कीजिए। अगर नहीं झड़ रहा है तो वैसे आप प्राइमर में भी कलर बना के लगा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम प्राइमर में भी अलग-अलग तरीके से यूज़ करके दिखाने वाला हूं। तो देख सकते हैं ये रहा यूनिवर्सल एस्टीनर। जी हाँ दोस्तों, यूनिवर्सल एस्टीनर ये फास्ट येलो है, जिसका रेट तिरानवे रुपया है सौ एम एल का। और ये इसका भी रेट आप देख सकते हैं सौ एम एल का तिरानवे रुपया है। और ये रहा यूनिवर्सल एस्टीनर, तो ये रहा फास्ट येलो ग्रीन, तो यही इसका भी रेट तिरानवे रुपया है। और ये रहा फास्ट ब्लू, और ये देख सकते हैं यूनिवर्सल एस्टीनर एशियन पेंट्स का है, इसका भी रेट सेम ही है। और ये रहा फास्ट रेड, पेनड्राइड का है फास्ट रेड, तैंतालीस रुपया इसका रेट है सौ एम एल का। तो इसका जो है कवरिंग कुछ कम होता है और एशियन का सबसे ज़्यादा होता है। आप देख सकते हैं इतना सारा हम कलर बना के और इस घर में अपने हाथों से प्राइमर में ही कलर बना के लगाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं प्राइमर स्मार्ट केयर डैम, तो ये एक्सटीरियल है, हम प्राइमर में ही लगाएंगे और चार पाँच साल बाद भी पेंट कराने वाला है। तो हम बिल्कुल अभी घर तैयारी कराएंगे प्राइमर में ही। तो आप देख सकते हैं ये बीस लीटर का बाल्टीन है और बिल्कुल वाइट है। तो उदाहरण के लिए हम दिखा देते हैं, अगर यही सेम कलर हम ख़रीद के लाते हैं चार लीटर में, जिसका कलर कोड एक सत्रह सात है, तो यही कलर हम बनाने वाले हैं अपने हाथों से। चार लीटर का सत्ताईस सौ से तीन हज़ार रुपया तक पड़ता है। और सेम यही कलर हम आज अपने हाथों से इस वाइट प्राइमर में बनाने वाले हैं, जिसका आप देख सकते हैं हम आधा जो है लेके अभी दस लीटर रख लिए हैं और दस लीटर में ही हम लाइट ग्रीन कलर बनाने वाले हैं। तो लाइट ग्रीन कलर बना के अपने हाथों से अब दिखाने वाले हैं। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिए। तो दोस्तों देख सकते हैं इस सब का ढक्कन पहले हम खोल लेते हैं और उसके बाद जो है हम इसमें मिक्स करते हैं। तो दोस्तों तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बारी बारी से आज हम पूरा पेंटिंग कोर्स कराने वाले हैं, वो भी प्राइमर के। प्राइमर में आज हम पूरा कोर्स कराने वाले हैं आप सबको और अच्छा जानकारी देने वाले। दस साल का एक्सपीरियंस है मुझे, जो कहाँ पर कौन सा करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो चलिए दस लीटर में हम सबसे पहले ये जो है ग्रीन कलर बनाते हैं। तो ये रहा येलो फास्ट ग्रीन, हमने छः पीस जो है येलो फास्ट ग्रीन इसमें हम यूज कर रहे हैं और पाँच पीस जो है इसमें हम फास्ट येलो यूज कर रहे हैं। तो सबको इसमें मिक्स करके तब देखते हैं जो कौन सा कलर बनता है। तो दोस्तों देख सकते हैं दोनों को हम अच्छी तरह से सौ एम एल करके सब डब्बा को खोल खोल के बारी बारी से डाल रहे हैं। चलिए इसको अब मिक्स करके और देखते हैं। इसको हम पानी से थोड़ा साफ करके उसके बाद डब्बे को हाथ से इसको मिक्स करते हैं। तो देख सकते हैं इसी तरह सेम अगर आप लोग प्राइमर में पूरा घर फाइनल करना चाहते हैं बिना वाल पुट्टी का अपने हाथों से कलर बना के, तो इसी तरह सेम इसी तरह कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हम बहुत जगह ऐसे किए हैं, तीन साल चार साल हो गया लेकिन कलर अभी तक वैसे के वैसे है। लेकिन एशियन का यूज़ करते हैं, इंडोको का यूज़ करते हैं तब ही टिकेगा, अदर कंपनी का आप यूज़ करते हैं तो उसका कोई गारंटी नहीं है। तो इसको मिला के अच्छी तरह से इसमें हम दस लीटर में पाँच लीटर हम पानी यूज़ किए और पंद्रह लीटर मटेरियल बन चुका है, माल बन चुका है। तो पंद्रह लीटर में हम फाइनल करने वाले हैं। तो देख सकते हैं बिल्कुल तैयार हो चुका है, फेंटा भी हम मार दिए हैं दोनों बाल्टी में लेके। और इसी तरह फिर हम चलते हैं, ब्रश से एक बार चेक कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं जो सही बना है कि नहीं बना है। तो देख सकते हैं बिल्कुल सही बन चुका है, नहीं मोटा और नहीं पतला है। तो सेम इसी तरह आप भी अगर यूज करना चाहते हैं तो इसी तरह आप कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं हम रोलर से यूज करने वाले हैं। तो ये रहा सात आठ इंच का रोलर, तो रुई वाले रोलर है, इसी तरह आप यूज़ कर सकते हैं। ये रोलर बहुत ही अच्छा होता है। तो सबसे पहले तो छत में हम वही सेम वही वाइट प्राइमर जो है छज्जी के ऊपर और छत में जो है वाइट कर चुके हैं। उसके बाद जो है इसी तरह पहले ब्रश से कटिंग कर लेते हैं ऊपर नीचे, जहाँ रोलर नहीं चलने वाला है उस जगह हम सबसे पहले कटिंग कर लेते हैं।
कटिंग करने के बाद जो है इसी तरह रोलर यूज करते हैं, सेम ऊपर से नीचे। तो दोस्तों देख सकते हैं हम कोई इस पे प्लास्टर पे कोई हम वाइट सीमेंट नहीं मारे हैं, कोई नहीं कुछ भी नहीं किए हैं, नहीं वॉल पुट्टी मारे हैं। डायरेक्ट हम प्राइमर में ही कलर बना के उसके बाद रूम क्लियर कर रहे हैं। तो इसी तरह करते हैं दोस्तों। कम खर्च में अच्छा तरह से करना चाहते हैं तो इस तरह आप कर सकते हैं। अगर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फिनिशिंग कराना चाहते हैं तो इस पर वॉल पुट्टी कीजिए, एक्रेलिक वॉल पुट्टी कीजिए, प्राइमर पेंट, बहुत सारा ऐसा जो है जो आप करके अच्छी तरह से फिनिशिंग कर सकते हैं। अगर तत्काल कम पैसे में अच्छी तरह से करवाना चाहते हैं, आपके घर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं, तो इस तरह आप पाँच साल दस साल तक ये अच्छी तरह से टिकाऊ होता है, इस तरह आप यूज कर सकते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है जो इसमें नहीं टिकता है। बहुत पेंटर सब ऐसे बोलते हैं जो नहीं टिकता है, तो इसी तरह जो है करते हैं। तो चार घंटे के बाद जो है दोस्तों हम इस तरह डबल फिर कर रहे हैं इसी कमरे में, सिंगल कोट कर दिए हैं। चार घंटे के बाद सूख गए हैं, चार घंटे के बाद फिर से हम इसी तरह डबल करना शुरू किए हैं। तो इसी तरह करते करते बस फाइनल हो जाता है। तो दोस्तों इसी तरह कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये अभी गिला है, डबल कोट लग चुका है, बिल्कुल ये हमने फाइनल कर चुके हैं। और दरवाज़ा सब में ये वाइट प्राइमर हम लकड़ियों का वुड प्राइमर कर चुके हैं और उसके बाद देख सकते हैं ये बिल्कुल फाइनल हो चुका है। तो चलिए और भी आगे हम दिखाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं अब बाहर करने वाले हैं। बाहर में ये सब जो बरांडा सब देख रहे हैं तो बाहर में हम कलर करने वाले हैं। सेम वही कलर होगा बरांडे पर, दीवार सब में और कहीं कहीं बाहर सब में, बस सेम यही ग्रीन कलर होगा। तो अगर आप लोग इसी तरह करना चाहते हो तो सेम इसी तरह आप करने का प्रोसेस है। तो दोस्तों ये कोर्स आप लोग को कितना जानकारी मिला कोर्स करने के बाद, तो हमको एक बार इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर आप लोग राय दें, ताकि और भी ऐसा ऐसा कोर्स हम करके बना के जल्दी आप लोग को सिखाने वाले हैं, तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने कर चुके हैं, ऊपर ऊपर बच गया कटिंग करने के, तो इसमें ब्रश से कर लेते हैं। देख सकते हैं ये तो रूम तो बिल्कुल फाइनल हो चुका है और देख सकते हैं नीचे बच गया स्कार्टिंग करने के लिए। देख सकते हैं स्कार्टिंग नहीं करते हैं तो बहुत ही बेकार लगता है। ये प्लास्टर का घोला चढ़ाया हुआ है, तो इस पे नेहरू अगर चढ़ाया हुआ है, अगर इस पे कलर नहीं करते हैं तो रूम पूरा बेकार लगता है देखने में। दीवार कितना अच्छा हो लेकिन स्कार्टिंग नहीं होता है ना तो बहुत ही बेकार लगता है। अगर इसमें टाइल पत्थर लगा हुआ रहता तो कोई बात नहीं, लग नहीं लगा है। देख सकते हैं बाहर सीढ़ियों में और साइड सब में कितना बेकार लग रहा है। तो चलिए ये सब भी हम करके दिखाने वाले हैं।
तो इसके लिए हम ये पेंट यूज करने वाले हैं, एपेक्स का डस्ट प्रूफ। ये रहा सिग्नल रेड जो आप देख सकते हैं। ये सिग्नल रेड जो है जिसका रेट आप देख सकते हैं उन्नीस सौ पचहत्तर रुपया है, एसपी सिग्नल रेड है। तो ये चार लीटर का पैकिंग है, यही यूज करने वाले। इसमें हम पानी यूज नहीं करेंगे, ये इसमें पानी यूज इसलिए नहीं करेंगे, ये हमको एक कोड में ही लाना है, बिल्कुल फाइनल करना है एक कोड में ही। एक कोड में थोड़ा मोटा होता है लेकिन अच्छा से क्लियर आ जाता है। ये चार इंच का ब्रश है, चार इंच का ब्रश से हम यूज करेंगे ताकि जल्दी जल्दी से काम निपट जाए, क्योंकि आगे में फिर शादी है तीन चार रोज़ के बाद, फिर अच्छी तरह से काम निपट जाएगा तो फिर फ्री हो जाएंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं इसी तरह जो है करना चाहते हैं। तो दोस्तों स्कार्टिंग करने से पहले जो है इसको अच्छी तरह से सफाई कर लीजिए, जहाँ धूल मिट्टी रहेगा तो झाड़ू से सफाई कर लीजिए, रगड़ाई कर लीजिए और इसी तरह कीजिए। तो हमने बिल्कुल फाइनल पहले कर चुके थे, उसके बाद जो है हम करना शुरू किए हैं रेड कलर। तो देख सकते हैं इसमें ये कलर बना बना आता है। अगर आप लोग बनाना चाहते हैं अपने हाथों से तो ये अंत अंत वीडियो के लास्ट में हम ये भी कलर बनाते हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों देख सकते हैं इसी तरह अच्छी तरह से इसको कटिंग करना पड़ता है, तभी सही लगता है देखने में। तो दोस्तों ये सब का वीडियो अलग से अगर देखना चाहते हैं, जो किस तरह पूरा रूम फिनिशिंग करना चाहते हैं, तो इसका भी वीडियो बना चुके हैं ऑलरेडी, आप इस चैनल पे देख सकते हैं। देख सकते हैं अब दीवार हो चुका है, ऊपर स्कर्टिंग भी नीचे हो चुका है, तो कितना सुंदर लग रहा है। इससे पहले आप लोग जो देखे थे कितना बेकार लग रहा है। सिर्फ स्कर्टिंग नहीं होता है तो बहुत ही बेकार लगता है देखने में। अब बिल्कुल ये रूम फिनिशिंग हो चुका है और देख सकते हैं स्कर्टिंग भी बिल्कुल फिनिशिंग हो चुका है। तो इसी तरह आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। पहले का कमरा और अभी का कमरा देख सकते हैं, आसमान धरती का फ़र्क हो चुका है। तो चलिए अब बाहर आप लोग को दिखाते हैं। इसमें आप हमको जहाँ कलर करने का था हम कलर ग्रीन कलर कर चुके हैं बिल्कुल, और बारी जगह पे उदाहरण के लिए हम दिखाते हैं। तो ये रहा कलर कोड, आप देख सकते हैं एक छत्तीस सात, ये ब्लू कलर इलेक्ट्रिक ब्लू है। अगर आप लोग एक लीटर कंप्यूटर से बना के लाते हैं तो सात सौ आठ सौ रुपया पड़ता है। यही सेम कलर चलिए अब हाथ से हम करके बना के दिखाते हैं। तो इसमें हम एक लीटर प्राइमर लिए, एक लीटर वाइट प्राइमर लिए, और वाइट प्राइमर में ये फास्ट ब्लू जो है इसमें हम तीन पीस जो है तीन सौ एम एल इसमें हम मिक्स करते हैं। तीन सौ एम एल इसमें मिक्स करके और फास्ट ब्लू कलर डाल के इलेक्ट्रिक ब्लू हम बनाते हैं। सेम वही कलर जो कंप्यूटर से बना हुआ था उसमें तो ज़्यादा महंगा पड़ता है। ये अगर आप लोग हाथ से बनाते हैं तो 300 या 300 के आसपास में बन जाता है। अगर कंप्यूटर से यही कलर बना के लाते हैं तो कम से कम 700-800 रुपया पड़ता है पर लीटर। तो क्यों ना हम हाथ से ही बना के अच्छी तरह से लगा लें। तो दोस्तों यही वो फ़र्क है जो कंप्यूटर से हाथ से बहुत आसमान धरती का फ़र्क हो जाता है। तो दोस्तों लाइक शेयर और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही पेंटिंग कोर्स हम ज़रूर आगे ले के आते रह रहेंगे। तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा, तो इस तरह हम ज़रूर लेके आते रहेंगे। तो देख सकते हैं ये कुछ लाइट बन गया था, इसमें हम एक डब्बा और मिक्स करते हैं तो कुछ लाइट बन गया। इसमें जितना डालिएगा उतना ही ये डार्क होते चले जाएगा, तो बहुत ही अच्छा कलर बन जाता है। सब कलर के बारी बारी से हम इसमें दिखाने वाले हैं। अभी तो दो कलर हुआ है और भी आगे हम हाथ से कलर बना के दिखाने वाले हैं। तो देख सकते हैं ये पिलर सब में और स्टार वाला पिलर बना हुआ था, तो इस सब डिजाइन में हम यही कलर सब भरने वाले हैं ताकि देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगे। और कहीं कहीं ये टाइल सब जो है भगवान वाला टाइल सब जो है चिपका हुआ है, तो इसको बचा के करना पड़ता है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा बनेगा। तो उदाहरण के लिए चलिए और पिंक कलर हम बना के दिखाते हैं। तो इसका कलर कोड एक पैंतालीस सात है, देख सकते हैं। अगर ये आप चार लीटर कंपनी से कंप्यूटर से बनवा के लाते हैं तो देख सकते हैं कम से कम पैंतीस सौ रुपया से ऊपर लगेगा ये पिंक कलर, देख सकते हैं। चलिए यही कलर अब अपने हाथों से बना के इसमें यूज करते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम एक लीटर वाइट प्राइमर लेते हैं। तो इसमें कुछ पहले से बना हुआ था इसलिए पिंक कलर बना हुआ है। तो ये दोस्तों फास्ट रेड है, तो हमने दो सौ एम एल जो है फास्ट रेड मंगवाए हैं। इसमें कुछ पहले से ही बनाए हुए थे तो इसी में हम बनाते हैं। तो वाइट जो है एक लीटर वाइट इसमें हम डालते हैं और दो डब्बा जो है दो सौ एम एल इसमें हम यूज करते हैं। तो 200 एम एल जो है इसमें पेंड्राइड का है, तो ये इसमें हम यूज करते हैं फास्ट रेड। तो फास्ट रेड जितना इसमें दीजिएगा उतना ही डार्क होते चल जाएगा, जितना आप डार्क कीजिएगा उतना ज़्यादा डालना पड़ेगा इसमें। तो हमको लाइट ही करना है, तो लाइट करना है तो पिंक कलर में हम दो डब्बा यूज किए और पहले से भी कुछ मिक्स था। तो इसका अलग से अगर लिपस्टिक पिंक कलर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी आप देख सकते हैं घर में किस तरह यूज किया जाता है। तो चलिए इसमें लाइट पिंक कलर बन चुका है और कहीं जहीं जहाँ करने का है उस जगह तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं शुरू करने का। अभी आप देख सकते हैं कितना लग कैसा लग रहा है ये घर। इसके बाद देखिए जहाँ करने का था पिलर में और बीच सब में भरने का था पिंक कलर रेड कलर देख सकते हैं। इस सब में हम बिल्कुल फाइनल कर चुके हैं। कितना अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ही सुंदर लग रहा है। पहले में और अभी में कितना आसमान धरती का फ़र्क हो चुका है। और चौकाट दरवाज़ा सब में जो हम किए गोल्डन ब्राउन पेंट किए हैं, देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। घर का रूप ही बदल गया है पेंटिंग करने से। तो दोस्तों ये पेंटिंग कोर्स कितना अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और क्या सब जानकारी मिला ज़रूर बताएं, ताकि हम भी खुश होंगे और आप लोग को भी हम इसी तरह वीडियो बना के खुश करेंगे और अच्छा अच्छा जानकारी सब हम आपको ज़रूर शेयर करेंगे। तो दोस्तों कितना अच्छा लगा ज़रूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों आगे और वीडियो देखना चाहते हैं हमारे चैनल पे ये सब वीडियो बन चुका है, देख सकते हैं थंबनेल बन चुका है यही सब का। तो आप लोग इस तरह का वीडियो अगर देखना चाहते हैं, रेसा डिजाइन, texture, wall putty, combination paint, तो इस सब का वीडियो ऑलरेडी इस चैनल पे बना हुआ है, आप देख सकते हैं और अच्छा अच्छा जानकारी ले सकते हैं। देख सकते हैं ये सब हमने हाथों से कलर बनाए हैं और कितना कलर बना चुके हैं। तो दोस्तों इसी तरह वीडियो देखते रहिए, जानकारी लेते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।